हम अपनी पसंद और नापसंद का कितना ख्याल रखते हैं लेकिन गभी आपने सोचा कि इस काइनात की अबजेक्ट्स क्या पसंद करते हैं इस काइनात की जितने भी अबजेक्ट्स हैं वो अपनी existing state को continue रखना पसंद करते हैं यानि वो चाहते हैं अगर वो rest पर हो तो वो rest पर रहें और अगर किसी speed से move कर रहे हो तो उसी speed से उसी direction में move करते रहे और objects की इस property को हम inertia कहते हैं So inertia is a property of matter by which it continues in its existing state of rest or uniform motion in a straight line आप सोच रहे होंगे कि जिन objects को आप daily life में move करते हैं वो तो हमेशा नहीं चलते हैं ऐसा असल में friction की बज़ा से होता है अगर मैं हवा की बज़ा से यहां पर friction खतम कर दूँ तो फिर आप देखेंगे यह हमेशा चलते रहे गए What do you think? क्या सब objects का inertia सेम होता है? आप ने देखा कि इस ball की state को change करना मेरे लिए बहुत आसान था यानि इसका inertia बहुत कम है लेकिन इस steel ball को देखिए आप लोगों ने देखा कि इस steel ball की state को change करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है यानि इसका inertia बहुत ज़ादा है तो यहां से तो हमें ये पता चला कि अनर्शा depends upon mass जिसका जादा mass उसका जादा नर्शा जिसका कम mass उसका अनर्शा भी कम होगा अगर हम अपने गिर्दों पेश में नज़र दोड़ाएं तो हमें अनर्शा की बहुत सी examples नज़र आएंगी गाड़ी की अचानक ब्रेक लगाने पर गाड़ी में मौझूद लोगों का आगे को जाना लाखों सालों से जमीन का सूरज के गिर्द बगएर किसी इंजन के घूमते रहना और चांद का जमीन के गिर्द घूमते रहना अनर्शा ही की examples है